Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जो है वो बिटकॉइन इथेरियम के नेक्स्ट मूव की बात करेंगे। अब मुझे जो लग रहा है वो बॉटम आ चुका है, डंप जो है वो खत्म हो चुका है, और क्यों मुझे ऐसा लग रहा है वो डिस्कस करेंगे, कॉइन मार्केट कैप देखेंगे, और आज हम जो है वो फोकस करेंगे Arbitrum के 9 टोकन पे कि कैसे वो टोकन हमें जो है वो बाय करना है। तो चलिए बिना वक्त जाया किए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Okay friends, so make sure channel को जरूर सब्सक्राइब करो यार, तभी हम तुम्हें ये सब इन्फॉर्मेशन जो है वो दे सकेंगे। बेल नोटिफिकेशंस को क्लिक करो क्योंकि यूट्यूब जो है वो तुम्हें नहीं बताता है, अभी मुझे नहीं पता उनकी crypto के साथ क्या लड़ाई है। सो मेक श्योर यार बेल नोटिफिकेशंस प्रेस करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इथीरियम के चार्ट से ही। आप देखिए कि पैरेलल चैनल कितना परफेक्ट है। हम लोग एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पे आके जो है वो वापस रुक गए हैं, बट यहाँ से हम लोग वापस नीचे नहीं जाएंगे। मुझे नहीं लगता अब हम लोग बॉटम के ऊपर जाएंगे। अब क्योंकि सपोर्ट हमारे पास जो है वो है ये ऑरेंज लाइन का और ये 200 EMA, ये 4 आवरली चार्ट है। ओके, तो हमें क्या करना है, अभी यही कंसोलिडेट करना है, एक छोटा सा बुल फ्लैग बनाना है, तो वो ऐसा रहेगा। ओके, तो यहाँ हम लोग एक्चुअली ये वाला लाइन में ना ऐसा कुछ बुल फ्लैग बनेगा और उसके बाद हम जो है यहाँ से सीधा ब्रेकआउट करेंगे और हमारा जो टारगेट रहेगा वो रहेगा यहाँ से। अभी एक्चुअली ये तो ऊपर ही जाने वाला है, सो फुल फ्लेज टेंशन की बात नहीं है, बट अगर आपको क्विक टारगेट लेना है तो that will be $3660। Okay, और ये मेरा मानना है, सो ऐसा ही होना भी चाहिए I feel. और सेम गोज विद बिटकॉइन। अभी अगर आप बिटकॉइन भी देखोगे तो बहुत ही सॉलिड एग्जैक्ट ये पैरेलल चैनल में ये घूम रहा है, वॉल्यूम बहुत अच्छा है। ओके, अब ये ऑरेंज लाइन जो हमारी EMA 21 है वो ग्रीन को क्रॉस करके फिर से गोल्डन क्रॉस बनाएगी। ओके, आप देख सकते हैं डेथ क्रॉस की वजह से डंप आता है। अब यहाँ पे एक गोल्डन क्रॉस बनेगा ऐसे, जिसके बाद ये जो बिटकॉइन है ये वापस ऊपर की तरफ निकल जाएगा। ओके, तो इसका भी वैसा ही है, लेकिन इसे भी थोड़ा टाइम चाहिए ये बुल फ्लैग बनाने के लिए, और एक बार जैसे ही बुल फ्लैग बनेगा फिर हम लोग जो है वो वापस पोजीशन ले सकते हैं। अभी अगर आप लोग ट्रेड में हैं तो प्रॉफिट ले लीजिए क्योंकि हम लोग एकदम टॉप पे हैं। ओके, फिर नेक्स्ट हमें यहाँ बाय करना है और होल्ड करना है हमारे टारगेट के लिए जो ऑलमोस्ट $50,000 का रहेगा। ओके, अब हम लोग क्विकली चलते हैं Arbitrum पे। तो जिन लोगों ने जिन लोगों को आइडिया नहीं है कि आर्बिट्रम क्या है और क्यों हम इसे बाय करना चाह रहे हैं, सो मेक श्योर कल का वीडियो जरूर देखो। ओके, कल हमने इसके ऊपर स्पेशली एक वीडियो बनाया था, तो ये वीडियो जरूर देखो यार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये तुम्हारे लिए मनी मेकिंग है। मतलब ये 2017 में NFT खरीदने के बराबर है। तो आज से 4 साल पहले अगर तुमने NFT खरीदा होता तो क्या होता, वही आज तुम ये आर्बिट्रम या NYAN token खरीद के वो अचीव करने वाले। सो मेक श्योर कल का वीडियो जरूर देखो। तो अब आर्बिट्रम बाय करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, ये वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, इस वेबसाइट पे जाओ। ओके, यहाँ जाके ये तुम्हारे पास आर्बिट्रम का NYAN token है, click on view RB scan करो। ओके, तो जब तुम click on view RB scan करोगे तो ये तुम्हें इस वेबसाइट के ऊपर ले आएगा। यहाँ पे अभी तुम्हें ये बता रहा है, अभी देखो कल जब हमने बात की थी तो शायद ऑलमोस्ट 4000 कुछ होल्डर्स थे, आज वो एड्रेसेस बढ़ते जा रहे हैं, तो लोग बाय कर रहे हैं। तो तुम इस वेबसाइट के ऊपर आ जाओ, यहाँ से तुम rb9.com उसका वेबसाइट जहां से तुम्हें बाय करना है। अब तुम RB9 पे जब आओगे ना तो ये तुम्हें बोलेगा कि यार तुम ना गलत मेटामास्क वॉलेट, तो तुम्हें मेटामास्क चाहिए इसके लिए। ओके, तो make sure MetaMask wallet download करो। अब ये तुम्हें क्या बोल रहा है कि यार तुम ना एक गलत मेटामास्क वॉलेट पे हो, तो तुम अपने सेटिंग्स में जाके ऐड नेटवर्क करके ये सब डिटेल्स डालो और ऐड करो। ओके, तो ये कुछ ज्यादा मुश्किल काम नहीं है। अगर तुम मेटामास्क का वॉलेट देखोगे और यहाँ अगर तुम सेटिंग्स में जाओगे और सेटिंग्स में जाके जैसा उसने बोला ये नेटवर्क और ऐड नेटवर्क, तो नेटवर्क ऐड नेटवर्क अगर तुम करते हो तो यहाँ पे ये सब डिटेल्स तुम्हें देने हैं। नेटवर्क का name, new RPC, chain ID, block explorer, okay, और ये सब डाल के तुम्हें सेव करना है। और फिर जब तुम ये सब कर लोगे तो तुम्हें कनेक्ट करना है तुम्हारे आर्बिट्रम नेटवर्क पे, जैसा कि अब मैंने सेलेक्ट किया है। तो ये करने के बाद वो तुम्हें बोल रहा है कि भैया तुम एकदम परफेक्ट हो, सही तुम जगह पे आ गए हो और तुम्हारा सब सॉर्टेड है। यहाँ पे अभी तुम्हें ये सब दिख रहा है। ओके, और अब यहाँ तुम उसका प्राइस भी देख सकते हो और इथीरियम का यार TVL बढ़ता ही जा रहा है इसमें। सो सर्कुलेटिंग मार्केट कैप अभी जो है वो $16 मिलियन हो गई है वापस से। सो ये टोकन काफी अच्छा जा रहा है। अब इसे बाय कैसे करना है? ओके, तो बाय करने के लिए सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, अपने मेटामास्क के इथीरियम बाय डिफॉल्ट रहता है उसका वॉलेट, तो इस वॉलेट में तुम थोड़ा इथीरियम जो है वो डिपॉजिट कर दो। तो ये तुम्हारा एड्रेस रहेगा। ओके, इस एड्रेस में तुम्हें इथीरियम जो है वो डिपॉजिट करना है। ये डिपॉजिट करने के बाद तुम्हें इस वेबसाइट पे जाना है। अब ये वेबसाइट का नाम जो है ये है bridge.arbitrum.io। Okay, तो अब ये वेबसाइट में अगर तुम्हें आके क्या करना है, यहाँ पे तुम्हें तुम्हारा जो इथीरियम है। अब देखो तुम्हें क्या करना है, तुम्हें लेयर 1 से लेयर 2 में चेंज करना है, क्योंकि तुम सीधा उसे बाय नहीं कर सकते। तो तुम्हारे जो इथीरियम के वॉलेट में तुमने इथीरियम डिपॉजिट किया होगा ना, वो तुम्हें यहाँ पे दिखेगा कि तुम्हारे पास इतना है। तो तुम यहाँ वो पूरा सेलेक्ट करो, ओके, जितना भी इथीरियम है तुम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो और उससे डिपॉजिट पे क्लिक करो। जैसे डिपॉजिट पे क्लिक करोगे वो तुम्हें मेटामास्क में एक नोटिफिकेशन देगा, उसका कुछ फीस का फटका पड़ेगा जो बहुत ज्यादा है, मेरी खुद की बैंड बजी फीस देने में, तो वो फीस का फटका पड़ेगा। वो फीस के फटके पड़ने के बाद यहाँ पे वो दिखाएगा कि तुम्हारा L1 जो है वो डिपॉजिट सक्सेसफुल हो चुका है। ओके, और जैसे ही डिपॉजिट होगा वो ऑटोमेटिकली L2 में डिपॉजिट करना शुरू करेगा, वो खुद से खुद करेगा, तुम्हें कुछ नहीं करना है। तो जब ये डिपॉजिट ऐसा सक्सेस हो गया, अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें चुपचाप जाना है तुम्हारे आर्बिट्रम के इस पे। ओके, सो सिंपल स्टेप, अब तुम आर्बिट्रम पे आ गए, ये तुमने वॉलेट सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पे तुम्हें ETH जो है वो दिखना शुरू कर देगा। ओके, अब इसके बाद तुम्हें क्या करना है, अब तुम्हें जाना है सुशी स्वैप पे। ओके, तो तुम वापस ये जो वेबसाइट है स्वैप ऑन सुशी, तुम उस पे जा सकते हो। मैंने गलत WS ETH को सेलेक्ट किया तो वो नहीं, आपको ये करना है, 9 को स्वैप ऑन सुशी करना है। तो स्वैप ऑन सुशी जब आप करोगे तो यहाँ पे आपको जो है वो ETH आपका जो अमाउंट रहेगा, अगर आप देखोगे तो जैसे मेरे वाले में, क्योंकि मैं ऑलरेडी बाय कर चुका हूँ, तो देखो 0.0022 ETH है, वो मुझे यहाँ पे दिख रहा है। ओके, और जैसे ही मैं इसे, अगर मेरा वॉलेट आर्बिट्रम नहीं है इथीरियम है, अगर मैं इसे सेलेक्ट करूंगा तो यहाँ पे वो टोकन गायब हो जाएगा। और देख सकते हो आप ETH का वैल्यू भी जो है वो चेंज हो गया है, क्योंकि ये मेरे इथीरियम में है, ये लेयर 1 है, लेयर 2 नहीं है। सो मेक श्योर वॉलेट तुम्हारा जो है वो आर्बिट्रम रहना चाहिए, तभी तुम्हें यहाँ पे वो वैल्यू दिखेगी। तो तुम जैसे ही आर्बिट्रम कर दोगे तो तुम्हें तुम्हारा ETH का वैल्यू दिखना शुरू हो जाएगा। तुम्हारा जितना भी ETH है वो वहां सेलेक्ट कर लो। ओके, जैसे अभी मैंने रैंडमली सेलेक्ट किया, मेरे पास इतना ETH नहीं है। सेलेक्ट करोगे तुम्हें यहाँ पे ये अमाउंट दिखेगा, यहाँ से स्वैप क्लिक करोगे ये ऑटोमेटिकली बाय हो जाएगा। बाय होने के बाद वो तुम्हें ऑप्शन देगा कि भैया मैं तुम्हारे मेटामास्क में ऐड कर दूं क्या। तुम अगर ऐड करने को बोलोगे तो वो ऑलरेडी तुम्हारे मेटामास्क में उसे ऐड कर देगा। ओके, तो अगर तुम्हें इसमें कोई भी कंफ्यूजन हो या तुम्हें लगे यार ये नहीं चल रहा है या कुछ तो गड़बड़ है, मेक श्योर हमें कमेंट करके जरूर बताओ। इनफैक्ट हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स पे आ जाओ, हमें पिंग करके पूछ लो कि भैया हमें ये नहीं समझ में आ रहा है, and we will be there to help you. Okay, तो चलिए मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया, आपको समझा ये टोकन कैसे बाय करना है। और कोई भी सवाल रहे तो जरूर कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और हमें ऐसे ही प्यार करते रहो यार। आपसे कल मुलाकात होगी। Thank you so much.